Hello guys, welcome back to another market analysis video. आज हम क्या देख रहे हैं? आज हम देख रहे हैं कि एफ आई ने फिर से कुछ सेवन फिफ्टी एट का हंड्रेड करोड़ की बाइंग करी है, डी आईज ने कुछ सेलिंग करी है। ये इसकी इंटरप्रिटेशन और इसकी इंटरप्रिटेशन लगभग सेम ही है, इसके अलावा कोई वो वेरिएशन नहीं है, ठीक है। इसकी बात करें डेरिवेटिव मार्केट की जो कैश फ्लो है, index फ्यूचर में कुछ बेचा है, बट जो नंबर वेरी इंपॉर्टेंट है वो है ये वाला वापस, ठीक है। कैश में लॉलीपॉप दे रहे हैं कि कैश में बाइंग कर रहे हैं, बट स्टॉक फ्यूचर्स में on daily basis shorts add कर रहे हैं, ठीक है। जब भी ऐसा कुछ होता है तो positionally market sell on rise ही होती है, ठीक है। पोजिशनली मतलब कि आने वाले टाइम में सितंबर एंड तक, मे बी अक्टूबर मिड तक या अक्टूबर एंड तक, बट इसका मतलब ये नहीं होता कि जो भाई इंट्राडे मार्केट खुली और इंट्राडे में शॉर्ट करके बैठ गए। That is not how data works, right. और उसके बेसिस पे अगर आप trading करोगे तो आप नुकसान ही झेलोगे, प्रॉफिट में कभी नहीं आ पाओगे, ठीक है। बात करें डेरिवेटिव वो है कि तो index फ्यूचर्स में थोड़ा लॉन्ग किया है, थोड़ा शॉर्ट किया है, कुछ इंटरप्रिटेशन इससे नहीं आती है, ठीक है। index ऑप्शन की बात करेंगे तो नेट बेसिस पे शॉर्ट्स ज़्यादा हैं। Why? Because if you include this number also, yesterday's number, तो ये नेट बेसिस पे ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, ये वाला नंबर। और पुट लॉन्ग की बात करेंगे तो पुट लॉन्ग ज़्यादा हैं टोटल बेसिस पे, ठीक है। बट क्या मार्केट कल ही गिर जाएगी, राइट? ऐसा नहीं होता है। ये इसमें हमें क्या पता कि कौन सा वीकली का नंबर है, इसमें कौन सा वीकली का नंबर है, कौन सा मंथली का नंबर है। That is very hard to decipher, but if you analyse more in detail तो वो पता चल सकता है, ठीक है। बट मार्केट में option chain is bearish, index future से कोई डेटा नहीं आ रही है, स्टॉक फ्यूचर्स से भर के हमारे पास एक डेटा आ रही है जो है ये वाली कि आज की डेट में despite market going up, F I is buying in cash some amount, हम क्या देख रहे हैं कि डे लॉन्ग से फिर से पंद्रह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट्स हटाए हैं और तीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट्स वापस ऐड करें। अब इनको देखो नेट बेसिस पे, since the start of September पच्चीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट इधर, सैंतीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट इधर, तेईस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट इधर, तीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट इधर। तो नेट बेसिस पे अब शॉर्ट्स बढ़ते जा रहे हैं दिन प्रतिदिन। जब भी ऐसा कुछ होता है ना तो मार्केट शॉर्ट टर्म बेसिस पे एक टॉप तो बना ही देता है। क्या मार्केट टॉप बना चुका है या बनाएगा? Nobody knows, right? Because nobody can predict where the market would be. हम बस अपनी एनालिसिस के बेसिस पे पोजीशन ले सकते हैं एंड उस पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं, ठीक है। मार्केट में आना नीचे ही है। वाई? Because ये जो नंबर बना है ये इतना तो हमें बता रहा है कि मार्केट को नीचे ही आना है। किस लेवल पे नीचे आना है, कब तक नीचे आना है, वो हम डेटा को कॉन्टीन्यूसली फॉलो करेंगे, बट आना नीचे है। इसका मतलब ये नहीं कल ही आप शॉर्ट करके बैठ जाएंगे विदाउट एनी defined risk, ठीक है। तो पोजिशनली मार्केट अभी भी सेल ऑन राइज है, ठीक है। जब जब मौका मिलेगा बेचने का तब तब बेचेंगे पोजिशनली, ठीक है। और इस नंबर के आने की वजह से I am further more confident in adding more lots to my already existing positions, but September में नहीं, अक्टूबर में। September positions are already running in profit, ठीक है। और रेशियो बात करोगे लॉन्ग टू टोटल का, तो अभी भी for every short, for every long sorry, there are four short in the system, ठीक है। इस नंबर को कभी मत भूलना, बिकॉज जब मंथली सेटलमेंट की बारी आएगी, जब index फ्यूचर की सेटलमेंट की बारी आएगी, ये नंबर फैक्टर इन होना बहुत ज़रूरी हो जाएगा उस पॉइंट पे, ठीक है। So that's all for today.
Thank you guys for watching. अगर आप एफ I S की डेटा कैसे रीड करनी है वो सीखना चाहते हैं तो ऊपर वाली प्लेलिस्ट पे क्लिक करें, और जो पुरानी मार्केट एनालिसिस वीडियो है उसको देखना चाहते हैं तो नीचे वाली प्लेलिस्ट पे क्लिक करें।